सुकधार को बेक स्वप्राधिकार की ओर से विधिक ज्याग प्रद्रक्षण के उप्लक्ष में आजित इससिविर की अधुक्षदा विधी के सेवप्राधिकार के सजीव अनवर समीव ने किया इसमगी पर अपर जिलाए वमसत नियाए इधीस वा सची विधीक सिव पृतिकार ने अपने संबुधन में खा कि मेरा आप समों की बीच आना किसी खास प्रियूचन के लिए हुआ है यह प्रियूचन यह है कि नियाए पाना और नियाए में लास समाज के हर तबके के लोगों का अधिकार है इस धर तेरस केपी चन जोयलर्स के संग सोना चांदी की खरिदारी करे हर ब्रैंडर जूलरी शोरूम से सस्ते में बेकिंग चार्जस पर आज याई केपी चन जोयलर्स कालिस्तान चौक वेगु सराई उन्होंने गार कि सरकार्ड हमें एक ऐसी विबस्ता दी है अगर आप नियाय पाने के लिए नियायले तक नहीं पहुशते हैं तब भी आपको नियाय जरूर मिलेगा इसके लिए नियायले को ही आपके पास क्यों राना पढ़े असमा के पर प्रोमेर आलोक कुमार अगरवार, पिर्तुची कुमार, पेरल अधिवक्ता, सबुद कुमार छा, पीलबी पिंक कुमारी, पीलबी प्रमद कुमार, सहित अर्ने करने माने लोग मझूद थे बियन्पी नियोज के लिए समवाद दाता सिवं कुमार की रिपोर्ट राज जीला अस्तर पर योजनाय चल रही है नस्री वदात का सेवन हम लोग करते हैं और वो नमिला तो चले बजार में नस्री दमाओं का सेवन करते हैं यह अपराद है पूछिए पूछिए को जाना है अगर नहीं बताएं तो विदिक प्राधिगार आप चलाएगे पीर भी हम लोग बताने के लिए हैं आपके साथ चलेंगे आवेदम देंगे हो सकता है इन्द्रा आवास के लिए कोई पैसा मांग रहें है कि आप दिजिएगा तब हम आपका पास करेंगे इसके लिए भी आप विदिक प्राधिकार चलाएगे पीर भी लोग वखोजिए आपके साथ हर हद हमेशा हम लोग रहें और आपके साथ सेवा देने के लिए रहेंगे तर्थ पर रहेंगे आप जैसे आप लोग कोई केस हो जाता है तो पुलिस का गारी होने के बाद दवर के भाग जाते हैं भाग नहीं है भागने के लिए आपके दर्वाजे पर नहीं आ रहे हैं सही से आप जाएए और सबंग पर घरीब ह्यों से हैं उसके लिए विदीक पराधिकार आपको सहेता देने के लिए वखील अब canal जाएंगा के का है इसके लिए वब्साहब से मिलिए किलरी पराधिकारadia जाएंगे हम सच्छम नहीं है पी अन्भी आपको एक आवेदन बना देंगे और इन सहाथ आपको दी में मिल जाएंगे करम का आयोजन किया जा रहा है वो उस उद्देश्ट के बारे में विस्तार से इन्होंने बताया होगा और मेरा यहां आपके बीच आना एक विशेश इसका भी महत को है महत यह है कि आप समझें कि नियाए मिलना नियाए पाना हर वैक्ति का तमाज के हर वैक्ति का उसका अधिकार है और यह हमारे सरकार के लिम्मेदारी है कि उन्होंने एक ऐसी वरुस्था हमें दी है जिसमें नियाए अगर आप नियाए पालिक नियाए ले तक नहीं पहुशने हैं तभी तभी नियाए आपको मिलेगा उसके लिए चाहे तो नियाए ले को आपके दर्वाजे तक क्यों नहीं जाना पड़ा इसी उद्देश के तेहर एक याएधीश को इस तरह के जिम्मेदारी सौपी गई है जसस सौपीश के डकिशसा सी तेहर रिखशने हैं जसस्देश कहते है याएधी तेहर ले मंत not t reconna Except